जमशेदपूर के भोले भाले लोगों को विदेश में नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी करने के आरोप में पीडित लोगों ने गैलेक्सी कंसल्टिंसी के संचालक साधन पांडा को पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया साधन के कार्याले से 13 पासपोर्ट भी बरामत किये गए हैं इधर साक्ची पुलिस साधन से पूछता आच कर रही है मामले को लेकर पीडित शेहनवाज अहमत ने बताया कि साधन के कार्याले में दीपक और जुबैर के अलावा एक महिला भी काम करती है कार्याले में विदेशों में नौकरी दिलाने का कारे किया जाता है उसने दुबै में नौकरी के लिए कंसल्टेंसी के लिए 30,000 रुपे दिये थे इसके अलावा कई लोगों से रुपे लिए थे कुल मिला कर 5-6 लाक रुपे लिए गए पर जब भी उसे नौकरी के बारे में पूछा जाता तब वह टाल देता आज उसे पकड़ कर पुलिस को सौफ दिया गया गल्प जाने का नाम पे लड़का लोग से पैसा ले लिया जाली दिखा के और जो दू लड़का था छो काम कर रा था, जिसमें उफिस का एंडर में था हम अपीस का है बॉफिस का बोस यहां है वह जो दू लड़का और आज़े हो उस दुनेर लमारह के तो लड़का नाम दी बाक हम लो को बता था इधर साधन ने बताया कि उसने दीपक और जुबैर को अपने कार्याले में जगह दी थी उन्होंने ही जौब दिलाने के लिए रुपे लिए हैं फिलहाल वो फरार चल रहा है पुलिस मामले की जाच कर रही है पासपोर्ट बगरा बना रहा है अवे तरुप से वहाँ पर पही लोगों का पैसा लेके वह पासपोर्ट बनाया है विजेस बजने के नाम से तो आम पबलिक के द्वारा ही उसे पकड़ा गया है पकड़ के प्लिस को सपा गया है कि सर ये सादू सरन पैंडा नामक जो एकती हैं और उनके वो दो साथी हैं दीपक और एक हैं उनके साथ ही कोई है विजेस बजने के नाम पर पैसा कर नहीं ठकी किया गया है इसकी जनकर ये पूरा स्पस्ट नहीं हो आई है आवेदान विजेस बजने के लिए जमशेदपूर से गंगाधर पांडे की रिपोर्ट Tuffcon XT600HCR TMT Riva अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्राइब